आज रख पर आप देख रहे हैं लगातार कवरिज सुश्मा स्वराज जी को याद करिए तो फोरन याद आ जाता है कैसे वो एक प्रखर वक्ता भी थी लेकिन इसी के साथ एक सहज मुस्कुराहट के साथ हर किसी से मिलती थी चाहनेवालों के लिए करीबियों के लिए वो दीदी थी तो एक तरफ एक विदेश मंत्री जिसने हिंदुस्तान का सिर हर अरे सही होगी इस वक्त जुर रहे है हमारे साथ हिमान्चुम अब से कुछी देर में उनका पार्थिव शरीर बीजेपी दफ्तर लाया जाएगा तस्वीरे बता रही है प्रधानमंत्री भी शोका कुल हर कोई शोक स्थब्द लेकिन कारकरता जरूर चाहेंगे आज कि एक बार सुश्मा जी के दर्शन करे बिल्कुल एंजना सभी कारकरता चाहेंगे कि शोश्मा जी को अंतिम शर्धाजली दे और हम बीजेपी दफ्तर में है मैं अपने कैमरामेंन से कहूंगा कि वो दिखाएं कि किस तरीके से जो है यहाँ पर इंतजाम किये गए है कारे करता जो है जब शोश्मा सुराज का पार्तिफ शरीर बीजेपी दफ्तर आएगा उसके बाद कारे करताओं को मल्टी पर्पस हॉल के अंदर लाये जाएगा जहां पर उनका पार्तिफ शरीर रखा जाएगा अंतिम शर्धाजी दिक लिए लगभग तीन बजे तक उनके शरीर को यहां पर रखा जाएगा अंतिम दर्शन के लिए और उसके बाद जो है सीधा लोधी क्रिमेशन सेंटर लेकर जाएगा जहां पर उनको अंतिम मुखागनी दी जाएगी लेकिन मैं आपको बता दूँ कि शुष्मा सुराज के लिए आप जैसे खेह रही थी न कि हर कारे करता होगा कल एमस में था में राथ को आप भी थी कारे करता आम जनता हर कोई जानी चाथा था कि क्या हुआ शुष्मा सुराज को वो नेता जो पिछले कुछ समय से बोलती नहीं थी लेकिन ट्विटर पे जब भी लिखती थी ना तो कुछ ऐसा लिखती थी कि जिसको हम सब को हेडलाइन बनाना पड़ता था आम जनता सुनना चाहती थी शुष्मा सुराज को विदेश मंत्री के तौर पर उन्होंने कई बार राज्य सभा के अंदर ऐसे मुद्दों पर विपक्ष को आले हातों लिया जो विपक्ष को लगता था कि वो सरकार को घेरेगा लेकिन जब शुष्मा बोलती थी ना शुष्मा सुराज का 1996 का वो भाशन याद कीजिए जब 13 दिन की सरकार के बाद वो विपक्ष में गए थे और उन्होंने भाशन में कहा था कि शरत पवार जो है वो शरत पवार की भूमिका में नहीं है ललित पवार की भूमिका में है तब पूरा सदन जो है हसी से बूज उटा था शरत पवार भी हास रहे थे तो इस तरीके के हास से विनोध भी वो अपने भाशनों में प्रियोग करती थी और कटाक्ष करती थी तो जिस पर कटाक्ष करती थी उनको भी हसी आ जाती थी उनके कटाक्ष को सुनते हुए शेरो श हमेशा उन्होंने बहुत महत्व दिया, तमाम मेमान हमार साथ स्टुडियो में भी है, ऐसे पत्रकार जिन्होंने बहुत करीब से उनके सफर को देखा है, हम उनसे चर्चा करेंगे, लेकिन सुश्मा स्वराजी के आकस्मिक निधन ने हर किसी को जग जोड दिया है, किसी को भ पाकिस्तान के प्धान मिंत्री ने भारत के संबंध में दो बातें कहीं, जिनका जवाब देना चाहूंगी, एक तो उन्होंने कहा कि मेरे देश में मानवाधिकार का उलंगन हो रहा है, मैं कहना चाहूंगी, कि जिनके अपने घर शीशे के हो, उन्हें दूसरों पर पत्थ कर नहीं पेंखने जाही है, जरा एक बार बगल में जहांकर देख लें, क्या हो रहा है बलुचिस्तान में, और वो खुद क्या कर रहा है वाँ, मैं कह सकते हूं यहां कि आज जो बलुचिस्तान में हो रहा है, वो यातनाओं की पराकाश्चा है, और दूसरी बात उन्होंन किस शर्त की बात की जा रही है, हमारे शपत रहंड समारों से पहले, जब हमने पाकिस्तान के प्रधान मंतरी को समारों में आने का न्योटा दिया था, आमंतरन दिया था, तो क्या कोई शर्त रखी थी? मैं स्वयम इस्लामाबाद गई थी और comprehensive bilateral dialogue हमने शुरू किया था इकठे बेच कर क्या कोई शर्त रखी थी प्रधानमंतरी मोदी काबुल से दिल्ली आते हुए लाहुर उतर गई थे कोई शर्त लगा कर गई थे क्या ये कौन से शर्तों की बात हो रही है सच्चाई तो ये है अध्यक्ष जी कि शर्तों के आधार पर नहीं मित्रता के आधार पर हमने पाकिस्तान के साथ सारे के सारे विवाद सुलजाने की पहल की थी पाकिस्तान ये समझता है कि इस तरह की हरकतें करके इस तरह के भड़काव बयान देकर वो भारत का कोई हिस्सा हम से छीन सकता है तो मैं पूरी दिर्टा और स्पश्चता के साथ यहां यह कहें देना चाहती हूँ कि आपका ये मनसूबा कभी काम्याब नहीं होगा आपको बता दे ग्रह मंत्री अमिच शाह पहुँचे हैं अंतिम दर्शन के लिए ने सिर्फ प्रधान मंत्री को बलकि ग्रह मंत्री अमिच शाह को भी ट्विटर के जरिये धन्यवाद दिया था सुश्मा स्वराज जी ने बीती शाम शोका कुल परिवार से मिलते हुए ग्रह मंत्री अमिच शाह इससे कुछी देर पहले वहाँ पर विपक्ष की भी तमाम नेता आएं है सोन्या गांधी मनमोहन सिंग तमाम नेता और ये अमिच शाह ग्रह मंत्री बेटी पंखुरी और साथी उनके पती से मिलते हुए हर कोई हैरान है क्योंकि वो बीती शाम तक लोगों से बातचीत कर रही थी खबराई की हरीश सालवे को फोन पर उन्होंने कहा था कि कुलबुशन जादव का केस लड़ने के लिए जो एक रूपे का फ्रतिकात्मक फीस है वो लेने के लिए आप मेरे पास जरूर आ जाईएगा बहुत खुश थी इस बात से कि धारा 370 को हटाने वाला जमू कश्मीर पुनर गठन बिल राज्य सभा के बाद लोग सभा में भी पास हो गया है बधाई दीप्रधान मंत्री को और कहा कि मुझे इसी देश बात से कि धारा